हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको पीरियड्स के अंदर बहुत ज़्यादा पेन होता है? तो बहुत ज़्यादा दर्द रहता है तो बहुत ज़्यादा चिंता भी होती होगी कि आखिर आपको ये दर्द क्यों हो रहा है। तो मैं dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको आप लोगों के साथ यही डिस्कस करने आई हूँ कि आखिर पीरियड्स के अंदर बहुत ज़्यादा पेन क्यों होता है। जनरली जब भी पीरियड्स शुरू होते हैं तो थोड़ा बहुत पेन तो होता है। हर लड़की को जब भी पीरियड शुरू होते हैं तो डेफिनेटली पीरियड्स के साथ पेन होता है और हर लड़की को यही सिखाया जाता है कि यदि पीरियड्स आ रहे हैं तो पेन तो होना लाजमी है, यानी कि पेन होगा। और इसी माइंडसेट के साथ लड़कियों को बड़ा किया जाता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि जितना भी पेन हो रहा है, जितने भी अमाउंट का हो रहा है, वो सब नॉर्मल होगा। थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है कि जो नॉर्मल हो, थोड़ा बहुत शुरुआती अवस्था में जब भी पीरियड शुरू होते हैं तो दर्द थोड़ा ज़्यादा होता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है तो दर्द धीरे धीरे कम होने लग जाता है। बट कई बार दर्द बहुत ज़्यादा होता है, दर्द की गोलियाँ भी खानी पड़ती हैं और कई बार गोलियाँ खाने के बाद भी आराम नहीं मिलता है। कई बार इंजेक्शन्स लगवाने पड़ते हैं और कई बार तीन तीन दिन तक इंजेक्शन्स लगवाने पड़ते हैं, यानी कि सुबह शाम दोपहर तीन तीन टाइम, दो दो टाइम इंजेक्शन्स, और वो भी दो से तीन दिन तक लगाने पड़ रहे हैं। और कई बार तो स्थिति यहाँ तक पहुँच जाती है कि आपको इंजेक्शन्स लगाने के बाद भी आराम नहीं पड़ रहा है। तो ऐसी स्थिति को कभी भी इग्नोर ना करें, क्योंकि थोड़ा बहुत दर्द नॉर्मल हो सकता है बट बहुत ज़्यादा दर्द नॉर्मल नहीं हो सकता। उसका ज़रूर कोई ना कोई कारण होता है, कोई बीमारी होती है। तो अगर आपके ऐसी कोई स्थिति है कि जिसमें आपको बहुत ज़्यादा दर्द है, आपको गोलियां खानी पड़ रही है, इंजेक्शन्स लगाने पड़ रहे हैं, उसके बावजूद भी आराम नहीं आ रहा, या हर बार पीरियड आता है तो गोली दवाई खानी ही पड़ती है, उसके बिना आप काम नहीं कर सकते, या आपको लग रहा है कि आप पीरियड्स के दौरान ऑफिस नहीं जा पा रही हैं, स्कूल नहीं जा पा रही हैं, अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रही हैं, अपना रूटीन काम नहीं कर पा रही हैं, तो ये बहुत चिंताजनक स्थिति है। हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। और यदि आपको ऐसा लग रहा है कि यही स्थिति आपके साथ भी है, आप कॉलेज स्कूल नहीं जा पा रही हैं, अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रही, अपना ऑफिस नहीं जा पा रही हैं और आपको दवाइयाँ और इंजेक्शन्स लेने पड़ रहे हैं, तो आपको डेफिनेटली आपके गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए, अपना चेकअप कराना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में कई बार बहुत ख़तरनाक बीमारी होती है। एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, कोई फाइब्रॉइड हो सकता है, कोई पॉलिप हो सकता है, या एडिनोमायोसिस हो सकता है। तो ऐसी कई सारी बीमारियां होती हैं जो पीरियड्स के दर्द के साथ एसोसिएटेड होती हैं और जो जनरली सोनोग्राफी करने से हमें पता चल जाती हैं। तो जब भी आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम लगता है, डॉक्टर के पास ज़रूर जाइए, डॉक्टर की सलाह लीजिए और सोनोग्राफी ज़रूर करवा लीजिए। जैसे ही आप सोनोग्राफी करवाएंगी तो मोटे तौर पर आपको इन सब कारणों के बारे में पता चल जाता है। तो पीरियड्स में ज़्यादा दर्द होने का कॉमन कारण है endometriosis, adenomyosis, ovarian cyst, fibroid, polyp. तो ये चार पांच बहुत कॉमन कारण हैं जो कि सोनोग्राफी में आराम से पकड़ में आ जाते हैं, दिख जाते हैं और इनका इलाज भी संभव है। जैसे कि अगर आपकी सोनोग्राफी में आपको पता चलता है कि आपके कोई फाइब्रॉइड है या पॉलिप है या एंडोमेट्रियोसिस है या ओवेरियन सिस्ट है, तो डेफिनेटली फाइब्रॉइड का दूरबीन से ऑपरेशन कर कर फाइब्रॉइड को, यानी कि जो गांठ होती है बच्चेदानी के अंदर, उसको आराम से निकाला जा सकता है। ओवेरियन सिस्ट है तो उसको भी ऑपरेट किया जा सकता है। पॉलिप है तो नीचे से दूरबीन डालकर उसको निकाला जा सकता है।
या आपको लगता है कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है, यानी कि उसमें हमें जब सोनोग्राफी में पता चलता है तो सोनो एंडोमेट्रियोसिस का भी दूरबीन से इलाज संभव है। लेकिन एंडोमेट्रियोसिस का शुरुआती अवस्था में कोशिश ये की जाती है कि दवाइयों से इलाज संभव हो जाए तो कुछ प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन के इंजेक्शन्स भी लगाए जाते हैं, दवाइयाँ भी दी जाती है। तो कई बार दवाई खाने से ही आराम आ जाता है और यदि उसके बाद भी आराम नहीं आता है तो डेफिनेटली ऑपरेशन भी किया जा सकता है, जो कि दूरबीन से संभव है। और दूरबीन से आपको पता ही है कि चीरफाड़ टाका पट्टी कुछ नहीं होता है, आराम से छोटे से छेद से ऑपरेशन हो जाता है और पूरे पेट की दूरबीन से जांच भी हो जाती है, तो और कोई बीमारी होती है तो वो भी पता चल जाती है। तो कभी भी पीरियड्स के दर्द को इग्नोर ना कीजिए, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए और यदि आपको इस तरीके की कोई समस्या लग रही है तो डॉक्टर की सलाह लेकर अपनी जांच ज़रूर करवाइए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार दवाइयाँ ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि जैसे ही आप दवाइयाँ लेना शुरू करती हैं तो आपकी प्रॉब्लम्स काफ़ी हद तक कम हो जाती है। और यदि आपका दर्द काफ़ी ज़्यादा है और उसके बावजूद भी आपके सोनोग्राफी में कोई बीमारी नहीं आ रही है तो सिंपल ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल्स आती हैं, 21 दिन की जो गोलियां आती हैं, उनको खाने से भी पीरियड्स के पेन में काफ़ी हद तक आराम मिल जाता है। क्योंकि कई बार जो पेन होता है वो ओव्यूलेशन, जैसे 17-18 साल की उम्र में ओव्यूलेशन होना शुरू होता है, यानी कि अंडेदानी में अंडा बनकर फूटना शुरू होता है, उसके बाद भी पेनफुल साइकिल्स स्टार्ट हो जाती हैं। और जब आप ओसी पिल्स लेना शुरू करती है, यानी कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स आप लेना शुरू करती हैं, तो ओव्यूलेशन स्टॉप हो जाता है और आपका पेन काफ़ी हद तक कम हो जाता है, ब्लीडिंग भी कंट्रोल्ड हो जाती है, ब्लीडिंग लिमिटेड टाइम के लिए होती है और पेन बहुत हद तक कंट्रोल हो जाता है। और इन दवाइयों को लेने का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, क्योंकि आज के जो ज़माने में जो नई गोलियां बन रही हैं बहुत सेफ़ होती हैं। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का एक ही इंडिकेशन नहीं होता कि बच्चा नहीं होने के लिए या कॉन्ट्रासेप्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ही उनको लिया जाए, उनके बहुत सारे और भी इस्तेमाल होते हैं या यूजेस होते हैं जिसको कि हम बहुत सारी कंडीशंस में यूज़ करते हैं। तो पीरियड्स में पेन भी उनका एक इंडिकेशन है। एक हमारा एक सेपरेट वीडियो जिसमें कि ओसी पिल्स के फ़ायदे हमने बता रखे हैं, तो आप वो वीडियो गो थ्रू कर सकते हैं उनके फ़ायदे जानने के लिए। बट यदि पीरियड्स का पेन है तो डेफिनेटली जांच करवाकर डॉक्टर की सलाह लीजिए और फिर उसके अकॉर्डिंग आप इलाज लीजिए। इग्नोर ना कीजिए, हमारी ज़िंदगी हमें मिली है ज़िंदगी एंजॉय करने के लिए, इस दुनिया में हमें आगे बढ़ने के लिए और अपना और अपने परिवार का विकास करने के लिए, दर्द सहने के लिए बिल्कुल नहीं है। तो अपना इलाज करवाकर दर्द मुक्त जीवन जीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी से, तब तक नमस्कार।